हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल ScoreMax पर। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी मार्केटिंग मैनेजमेंट MCO-6 की यूनिट 1 Introduction to Marketing। तो इस यूनिट में आपका सबसे पहला क्वेश्चन आता है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, define marketing and explain its implications for an emerging economy like India. कि मार्केटिंग क्या होता है और उसके क्या इम्प्लीकेशंस हैं हमारी इमर्जिंग इकोनॉमी के लिए, जैसे कि हमारी जो इंडिया है एक इमर्जिंग इकोनॉमी है। तो अगर हम मार्केटिंग की बात करें तो ये नहीं होता मार्केटिंग सिर्फ अपने प्रोडक्ट को सेल्स करो उसी को मार्केटिंग कहते हैं। मार्केटिंग का मतलब होता है प्रोडक्ट को बनाने से लेकर, मतलब बनाने से पहले हम जो भी रिसर्च करते हैं कि हमें किस तरह का प्रोडक्ट डेवलप करना है, उस प्रोसेस से लेकर, मतलब रिसर्च वर्क से लेकर और जब तक वो प्रोडक्ट हमारे कस्टमर तक नहीं पहुंच जाता, इसके बीच में जितनी भी स्टेटमेंट, जितनी भी एक्टिविटीज़ या जितने भी वर्क होते हैं वो सारे क्या कहलाते हैं, मार्केटिंग। मार्केटिंग क्या होता है आपने देखा, marketing refers to the commercial activities associated with identifying the target markets, understanding the needs and wants of the customers and satisfying those needs and wants through the product better than the competitors. तो मार्केटिंग क्या कहते हैं, एक तरह से में बहुत सारी, अ, एक्टिविटीज़ एसोसिएट होती हैं जिसके अंदर हम देखते हैं कि किस तरह का मार्केट है उसको हम टारगेट करते हैं, किस तरह की वहाँ पर रिक्वायरमेंट है, कस्टमर्स को कौन से प्रोडक्ट चाहिए, उनकी नीड क्या है और किस लेवल पर सेटिस्फेक्शन चाहते हैं, उसके हिसाब से, उनकी नीड के हिसाब से, उनकी डिज़ायर्स के हिसाब से उनको प्रोडक्ट प्रोवाइड करा, अ, कराना जो कि उनके कॉम्पिटिटर से बेटर हो, यही कहलाता है आपका मार्केटिंग। इसके साथ मार्केटिंग की आपके पास और भी डेफिनेशंस हैं, जैसे ये भी कह सकते हैं आप कि मार्केटिंग एक तरह से एक फंक्शन है सेट ऑफ प्रोसेस का, जिसके अंदर हम किसी प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं, क्रिएट करते हैं, कम्युनिकेशंस करते हैं कस्टमर्स के थ्रू, और किस तरह हम अपने जो रिलेशंस होते हैं कस्टमर से बेटर बना के रखते हैं, जिसके थ्रू कि हमारे ऑर्गेनाइजेशंस को, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के स्टेक होल्डर्स को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। मतलब marketing is an organisational function and a set of process for creating, communicating and delivering values to customers and for managing customers relationship in way that benefits the organisations and its stakeholders. तो इसके अंदर हम अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी सर्विसेज को किस तरह कस्टमर्स तक प्रोवाइड करते हैं, किस तरह उनको सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करते हैं और किस तरह कस्टमर्स के साथ हमारी जो रिलेशनशिप होती हैं उनको हम बेटर बनाते हैं, जिसके थ्रू कि हमारे ऑर्गेनाइजेशंस को और हमारे स्टेक होल्डर्स दोनों को बेनिफिट हो। इसके साथ ही अगर आप मार्केटिंग एक और डेफिनेशन की बात करते हैं तो marketing refers to understanding the customer needs, wants and interest and serve them in such a way that it helps the organizations to use the resources optimally. अब इसमें होता है कि मार्केटिंग को किस तरह हम रेफर कर सकते हैं कि इसमें हम देखते हैं क्या कस्टमर की हमारी नीड है उसको समझना, उसकी नीड क्या है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, हमारे कस्टमर्स का इंटरेस्ट किन किन चीज़ों में है और उसकी नीड्स, रिक्वायरमेंट, वांट्स के हिसाब से प्रोडक्ट को डिज़ाइन करना, सर्विसेज को डिज़ाइन करना और उनको फिर प्रोवाइड करना, जिसके थ्रू कि ऑर्गेनाइजेशंस के रिसोर्सेज का मैक्सिमम यूज़ कर सकें, उसी को हम क्या कहते हैं, मार्केटिंग।
अब इंडिया की बात करें जो एक इमर्जिंग इकोनॉमी है इस टाइम पे, क्योंकि हमारी जो इंडिया थी पहले क्या था, हम एक डेवलप कंट्री डेवलपिंग इकोनॉमी के अंदर आते थे, लेकिन धीरे धीरे क्या है, अब हमारी जो इकोनॉमी है वो इमर्ज हो रही है, धीरे धीरे डेवलप हो रही है और हम डेवलप नेशन की तरफ इंक्रीज हो रहे हैं या उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। अब जैसे कोई अगर मार्केट डेवलप होती है तो उसके अंदर क्या होता है, कस्टमर्स के सामने बहुत सारी सर्विसेज अवेलेबल होती हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स को ऑफर किया जाता है उनको यूज़ के लिए। एक ही प्रोडक्ट के कह सकते हैं बहुत सारे सब्सटीट्यूट अवेलेबल होते हैं, जिसके थ्रू कि वहाँ पर जो भी लाइफ स्टाइल हो लोगों का वो डेवलप होता है, वो बेटर होता है, उनके पास चॉइसेस ज़्यादा होती हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा कह सकते हैं अपना एक्सपेंडिचर बढ़ाते हैं प्रोडक्ट और सर्विसेज के लिए। लेकिन यहाँ पर एक लिमिटेशंस क्या होती है, जब हम कहते हैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में, तो यहाँ पर हमारा जो गैप होता है रिच और पुअर पर्सनस के बीच में या हमारी जो सोसाइटी होती है उसके बीच में, वो गैप धीरे धीरे बढ़ने लग जाता है, क्योंकि प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के हिसाब से उनके प्राइस होते हैं। एक कोई प्रोडक्ट हुआ इलाइट ग्रुप के लिए डिज़ाइन करेगा तो कोई उसको कह सकते हैं मिडिल क्लास या लोअर क्लास के लिए। तो हमारे जो मार्केटिंग मैनेजर्स होते हैं इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना होता है उन्हें कि वो किस तरह की मार्केटिंग स्ट्रेटजी को डेवलप कर रहे हैं। नेक्स्ट आपका marketing involve satisfaction of consumer needs. आपका मार्केटिंग क्या होता है, मार्केटिंग इन्वॉल्व होता है सेटिस्फैक्शन ऑफ कंज्यूमर नीड्स। इसको हम किस तरह जस्टिफाई करेंगे, इसको किस तरह एक्सप्लेन करेंगे। तो अगर हम मार्केटिंग की बात करें तो मार्केटिंग का मतलब ही क्या होता है। मार्केटिंग का मतलब होता है हम इस तरह के प्रोडक्ट और सर्विसेज को डेवलप करें जिसके थ्रू कि हम कस्टमर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड कर सकें। क्योंकि जब तक आपके कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट से, आपकी सर्विसेज से संतुष्ट नहीं होंगे, सेटिस्फाई नहीं होंगे, तब तक वो आपके प्रोडक्ट की जो सेल होती है उसको इंक्रीज़ नहीं कर सकते आप। जब आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होगी, आपकी सर्विसेज अच्छी होंगी, आपके फीचर्स अच्छे होंगे, तभी आपका प्रोडक्ट मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होता है, उसका परसेंटेज होता है, मार्केट शेयर होता है, वो इंक्रीज़ कर पाएगा। तो हमारा टोटल फोकस ही मार्केटिंग का यही होता है कि हम किस तरह अपने प्रोडक्ट का जो शेयर होता है मार्केट के अंदर उसको इंक्रीज़ करें। अब चाहे उसके लिए हम कोई कह सकते हैं सेलिंग की टेक्निक्स का यूज़ करें, चाहे कह सकते हैं हम कि प्रमोशन की टेक्निक्स का यूज़ करें, अपने प्रोडक्ट के डिज़ाइन को चेंज करें, मतलब कुछ भी ऐसा करें जिसके थ्रू कि हम कस्टमर्स को, अपने कंज्यूमर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल तक ले जा सकें। तो मार्केटिंग का मतलब क्या है आपका, कि हम किस तरह अपने प्रोडक्ट को डेवलप करें जिससे अपने कस्टमर्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड कर सकें। अगर हम मार्केटिंग की बात करें, मार्केट की बात करें, तो यहाँ पर कंज्यूमर्स को कहते हैं एक तरह से किंग की तरह ट्रीट किया जाता है, कि customer is the king of market. तो अगर कस्टमर आपके प्रोडक्ट सेटिस्फाई है, खुश है, तो कह सकते हैं कि आपका प्रोडक्ट डेवलप होएगा, आप सक्सेस करोगे। और अगर आपने कस्टमर्स के ध्यान में रखकर अपने प्रोडक्ट को डिज़ाइन नहीं किया या उसके सेटिस्फेक्शन लेवल को, उसकी नीड्स को, वांट्स को ध्यान नहीं दिया, तो आप कभी भी सक्सेस नहीं हो सकते। इसके साथ हम देखते हैं कि मार्केटिंग के बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं। वैसे तो मार्केटिंग के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन हम यहाँ पर्सपेक्टिव बात करेंगे कस्टमर की के पर्सपेक्टिव से। तो सबसे पहला होता है कि इससे जब हम कोई भी मार्केटिंग की एक्टिविटीज़ को करते हैं तो उसके लिए हमें ह्यूमन रिसोर्स की नीड होती है। जो ह्यूमन रिसोर्स की नीड होगी तो कहीं ना कहीं हम वहाँ पर एम्प्लॉय, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करते हैं, मतलब जो हमारी अपॉर्चुनिटीज़ होती है एम्प्लॉयमेंट की उसको इंक्रीज़ करते हैं। जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो हमारे वहाँ के जो भी पीपल्स हैं उनकी जो इनकम लेवल है वो भी इंक्रीज़ होएगी।
दूसरा होता है अब जो प्रोडक्ट्स की क्वालिटी होती है, चाहे गुड्स की बात करें चाहे सर्विसेज की बात करें, अगर आपके पास मार्केटिंग अच्छी है, आपकी कंट्री में मार्केटिंग ज़्यादा से ज़्यादा हो रही है, तो वहाँ पर वो कोशिश करते हैं कि अपने प्रोडक्ट को, अपने कह सकते हैं गुड्स की या सर्विसेज की जो क्वालिटी होती है उसको बेटर से बेटर इंप्रूव करें, क्योंकि उन्हें पता होता है अगर उनके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी इंप्रूव नहीं होगी तो कहीं ना कहीं कंज्यूमर जो होता है वो एक प्रोडक्ट से दूसरी प्रोडक्ट पर शिफ्ट हो जाता है। इसके बाद आता है आपका कि हमारे जो कंज्यूमर्स होते हैं उनके पास चॉइस करने के लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं। एक ही तरह के प्रोडक्ट के बहुत सारे सब्स्टिट्यूट मार्केट में अवेलेबल होते हैं। अब ये नहीं होता कि कोई मोनोपोली क्रिएट कर सकता है या कंज्यूमर के पास सिर्फ एक ही प्रोडक्ट है कि उसको वही चूज़ करना है, वही यूज़ करना है। उसके साथ ही आपका जो अवेयरनेस स्प्रेड करनी होती है वो भी हमारी मार्केटिंग के थ्रू ही होती है। मार्केटिंग के थ्रू ही कंज्यूमर्स को पता लगता है कौन सा प्रोडक्ट मार्केट में आ रखा है, कौन सा हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है, नहीं है, उसके क्या बेनिफिट्स हैं, इन सभी पॉइंट्स के बारे में हमें मार्केटिंग से ही पता चलता है। नेक्स्ट है अब आपका what are the marketing concept, explain the evolution process of marketing management philosophy. कि मार्केटिंग कॉन्सेप्ट होता क्या है और किस तरह इवोल्यूशन हुआ मार्केटिंग मैनेजमेंट फिलोसफी का। तो अगर हम मार्केटिंग कॉन्सेप्ट की बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि जितनी भी कंपनीज होती हैं उनका कुछ ना कुछ परसेप्शन होता है, कुछ ना कुछ ओरिएंटेशन होता है कि किस तरह वो अपने बिजनेस को आगे ले जाते हैं, अपने प्रोडक्ट्स को किस तरह सेल करेंगे, किस तरह अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करेंगे, किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, वो प्रोडक्ट की प्राइस के ऊपर फोकस करेंगे, क्वालिटी के ऊपर फोकस करेंगे या अपनी सेलिंग टेक्निक्स के ऊपर फोकस करेंगे। यही सब आपका जो कहलाता है मार्केटिंग कॉन्सेप्ट कि किस तरह के परसेप्शन को लेकर वो अपनी मार्केटिंग करते हैं। अगर हम इंडिया के अंदर हम बात करें या इंटरनेशनल लेवल पे बात करें तो नॉर्मली देखे जाते हैं पांच तरह के कॉन्सेप्ट अवेलेबल हैं हमारे मार्केटिंग के। तो सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट आता है वो आता है प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट। अब प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट की बात करें कि इसमें हमारा जो एक बिलीफ होता है कि हम जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे उतना ही हमारी जो कॉस्टिंग होएगी वो कम होती जाएगी, क्योंकि रियलिटी आपको पता ही कि आप जितना प्रोडक्शन अपना बढ़ाते हैं आपकी जो कॉस्टिंग होती है उस प्रोडक्ट की उतनी ही कम होती जाती है। तो इसमें हमारे जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री हैं या हमारे जो बिजनेसमैन हैं उनका बिलीफ होता है कि वो अपने प्रोडक्शन जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे उतनी ही उनके प्रोडक्ट की वैल्यू कम होएगी, उनकी जो कॉस्टिंग होती है वो कम होएगी। और जब कोई प्रोडक्ट की कॉस्टिंग कम होएगी तो उस प्राइस को, उस प्रोडक्ट को सोसाइटी का हर ग्रुप ईजिली अफोर्ड कर पाएगा। तो इनका मानना यही होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करें जिसके थ्रू कि हमारी जो इनपुट कॉस्ट आएगी वो कम होएगी और हमारे प्रोडक्ट मार्केट में अदर प्रोडक्ट से सस्ते अवेलेबल होएंगे, हमारा जो ऑफर रेट होएगा वो ओवरऑल कंपैरिजन लो होएगा। और जब हमारे प्रोडक्ट सस्ते होएंगे तो वो हर किसी के लिए ईजिली रहेंगे अफोर्ड करने। तो उनका मेन फोकस होता है हमारे प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट का कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। अब दूसरा कॉन्सेप्ट है आपका प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट। अब ये एक तरह से कह सकते हैं टोटली डिफरेंट है या कह सकते हैं इन्वर्स है हमारे प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट का।
प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट में हम प्रोडक्ट की क्वालिटी, उसके फीचर्स के बारे में बात नहीं कर सकते। प्रोडक्शन में हम बात करते हैं सिर्फ उसकी प्राइस वैल्यू की, लेकिन जब हम प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं उसकी वैल्यू क्या है, हमें इससे कोई मतलब नहीं होता। हम यहाँ फोकस करते हैं कि प्रोडक्ट की क्या क्वालिटी है, किस तरह हम अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव कर सकते हैं, किस तरह उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, किस तरह उसके अंदर कोई ना कोई कह सकते हैं इनोवेटिव फीचर्स को ऐड कर कर उसको पहले से बेटर बना सकते हैं। इनका मानना होता है कि जब हमारे प्रोडक्ट्स पहले से बेटर होंगे, उनकी क्वालिटी इंप्रूव होगी, उन्हें मॉडिफाई किया जाएगा, तो कंज्यूमर्स उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस देने को भी तैयार होएगा। और इस तरह कह सकते हैं कि वो सोचते हैं कि अगर हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होगी तो हमारे कोई भी प्रोडक्ट प्राइस हम कुछ भी रखें वो सेल्स होएगा मार्केट में और इस तरह हम ईजिली सक्सेस पा सकेंगे। नेक्स्ट आपका सेलिंग कॉन्सेप्ट। अब इसके अंदर ना तो ये प्रोडक्शन के ऊपर फोकस करते हैं और ना ही ये प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करते हैं। मतलब ना तो प्राइस को फोकस करते हैं कि हमें इस प्राइस में रखना है प्रोडक्ट को, कम प्राइस में लेकर आना है, और ना ही ये रखते हैं कि हमें अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इंप्रूव करना है, उसे मॉडिफाई करना है या उसके अंदर एडिशनल फीचर्स को ऐड करना है। इनमें इनका बिलीव होता है कि कस्टमर तब तक किसी प्रोडक्ट को नहीं परचेज करता जब तक कि आपकी सेलिंग और प्रमोशन की जो टेक्निक्स होती हैं वो एग्रेसिव ना हो। मतलब यहाँ पर टोटल फोकस होता है हमारे सेल्स पर्सन के ऊपर कि वो किस तरह कंज्यूमर्स को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ, किस तरह वो उनको, उनके माइंड को चेंज करे कि वो प्रोडक्ट उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम ये नहीं होता कि प्रोडक्ट को कंज्यूमर की नीड के हिसाब से बनाते हैं, यहाँ पर हम प्रोडक्शन पहले करते हैं और फिर बाद में सोचते हैं कि अब किस टेक्निक का यूज़ कर कर इस प्रोडक्ट को मार्केट में सेल्स किया जाए। नेक्स्ट आता है आपका मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के अंदर देखेंगे कि हमने प्रोडक्शन तो कर लिया है, अब प्रोडक्शन के बाद देखते हैं कि हम इस प्रोडक्ट को मार्केट में या कंज्यूमर्स तक किस तरह पहुंचाया जा सके। इसमें हमारा मेन फोकस होता है कि कंज्यूमर का जो सेटिस्फैक्शन लेवल होता है, उसकी जो वांट्स होती हैं उनको किस तरह पूरी किया जा सके। इसमें हम ये नहीं है कि हम सिर्फ प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन हम इसके अंदर देखते हैं कि किस तरह की मार्केट को हमें फोकस करना है, कंज्यूमर्स तक पहुंचने के लिए किस तरह के चैनल्स का यूज़ करेंगे, कंज्यूमर्स की नीड्स क्या है, मतलब क्या एफिशिएंसी है हमारे कॉम्पिटिटर्स की, हमारा कह सकते हैं सेटिस्फैक्शन लेवल क्या है, मतलब ये हर चीज़ इसके अंदर इंक्लूड करते हैं हम मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के अंदर। लास्ट आता है आपका सोसाइटियल कॉन्सेप्ट। अब इसके अंदर हम देखते हैं कि हमारा जो भी प्रोडक्ट है वो सोसाइटी के लिए, हमारे इन्वायरमेंट के लिए वेलफेयर है या नहीं है, मतलब उस प्रोडक्ट से सोसाइटी का कोई वेलफेयर जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। हम देखते हैं कई ऑर्गेनाइजेशंस टाइम टाइम पर अपने वेलफेयर कह सकते हैं कुछ ना कुछ मीटअप करवाते हैं, कोई ब्लड डोनेशन कैंप्स ऑर्गेनाइज करता है, तो कोई हेल्थ चेकअप या किसी के प्रोडक्ट कहते हैं कि वो इको फ्रेंडली हैं या वो एजुकेशन सेक्टर पर या उनकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनको ज़्यादा से ज़्यादा पूरा करते हैं या उनको कंप्लीट करते हैं। उनका मतलब क्या होता है, मतलब वो कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि जिसके थ्रू की सोसाइटी का वेलफेयर हो सके। और इनका मानना होता है कि अगर हमारे प्रोडक्ट्स की वैल्यू, हमारे प्रोडक्ट की वजह से, हमारे ऑर्गेनाइजेशन की वजह से कोई सोसाइटी की डेवलपमेंट होती है, सोसाइटियल वेलफेयर होता है, तो उसका इफेक्ट हमारी जो सेल्स है उस पर भी देखने को मिलेगा। तो ये थे हमारे टोटल पाँच कॉन्सेप्ट मार्केटिंग के, जिनको कि अलग-अलग फर्म्स अपनी नीड के हिसाब से, अपने बिलीफ्स के हिसाब से इनको यूज़ करती हैं।
नेक्स्ट आपका explain the importance of marketing for a consumer durable company in Indian context कि क्या इंपॉर्टेंस है मार्केटिंग का अपने कंज्यूमर्स को लॉन्ग टाइम तक स्टे करने के लिए, उनको अपने साथ रोके रखने के लिए। अगर हम मार्केटिंग की बात करें तो मार्केटिंग कह सकते हैं एक तरह से कोर बिजनेस डिसिप्लिन है, जिसके अंदर कि हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ को करते हैं। जैसे कि आपकी एडवर्टाइजमेंट है, आपकी रिसर्च है, आपकी पब्लिक रिलेशंस है, आपकी सेल्स है, प्रमोशन है, आपका ट्रांसपोर्टेशन है, मतलब बहुत सारी एक्टिविटीज़ को किया जाता है आपकी मार्केटिंग के अंदर। और इन एक्टिविटीज़ को करने का मेन रीज़न क्या होता है? मेन रीज़न वही होता है कि किस तरह हम अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकें, किस तरह कंज्यूमर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन दे सकें, किस तरह अपने प्रोडक्ट को मार्केट में अवेलेबल दूसरे प्रोडक्ट से बेटर दिखा सकें। आज के टाइम पे हम देखते हैं कि जब मार्केटिंग की बात करती है, मार्केट में एक आप हो सकता है आप एग्जांपल पे कोई पेन भी परचेज करने जाते हैं तो आपको मार्केट में हज़ारों तरह के पेन अवेलेबल होते हैं, लेकिन उन हज़ारों तरह के पेन में से क्या कुछ वो अलग करे, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को किस तरह इंप्रूव करें कि वो कंज्यूमर्स किसी और दूसरे पेन पर शिफ्ट ना हो, तो वो हमारी मार्केटिंग ही कहलाती है। मतलब किस तरह हम उसके प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करते हैं, उसकी पब्लिक रिलेशंस को किस तरह डेवलप करते हैं, सेल्स किस तरह करते हैं, किस तरह वो पेन हमारे कंज्यूमर्स तक इजीली पहुंच पाता है, उसकी अवेलेबिलिटी क्या होती है, ये सभी चीज़ें हमारी मार्केटिंग के अंदर होती हैं। क्योंकि मार्केटिंग का कह सकते हैं कि कोई भी फर्म है अगर वो मार्केटिंग का यूज़ नहीं कर सकती या नहीं करती तो वो कभी भी सक्सेस नहीं हो सकती। क्योंकि टाइम बाय टाइम हमारा जो इन्वायरमेंट है मार्केट का बदलता रहता है। हम अपनी पॉलिसीज़ को, हमने अपने प्रमोशन मेथड्स को, अपनी सेल्स को, एडवर्टाइजमेंट्स को, हर चीज़ को टाइम टू टाइम बदलना पड़ता है। हम देखते हैं, नोटिस करते हैं कि हमारे जो प्रोडक्ट हैं कंज्यूमर्स के लिए बेनिफिशियल हो रहे हैं, नहीं हो रहे, कंज्यूमर्स को किस रेंज के प्रोडक्ट चाहिए मार्केट में, कौन कौन सी रेंज अवेलेबल है, उनकी जो चॉइस होती है हमारे कंज्यूमर्स की किस तरह चेंज हो रही है, मार्केट में कोई कॉम्पिटिटर आया है या नहीं आया है, अगर कोई कॉम्पिटिटर मार्केट में आया है तो किस तरह हम वहाँ पर एडवांटेज उठा सकते हैं, हमारे प्रोडक्ट्स की क्या कह सकते हैं वहाँ पर वीकनेस हो रही है जिसकी वजह से प्रोडक्ट हमारी सेल्स कम हो रही है। मतलब बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनको एनालाइज हम सिर्फ मार्केटिंग के अंदर ही करते हैं। इसके साथ ही हम देखते हैं कि अगर कोई बिजनेस है वो सक्सेस नहीं हो रहा है या कह सकते हैं अपनी मार्केटिंग को रिस्पॉन्सिबल नहीं होता उसके लिए, तो वो सीधी सी बात कह सकते हैं कि वो फेलियर हो जाता है। क्योंकि अगर कोई अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उस पर अपना इंटेंशनली वर्क नहीं करता, तो कभी भी सक्सेस नहीं हो सकता। क्योंकि मार्केटिंग का मतलब ही यही है कि हम किस तरह प्रोडक्शन करें, मतलब ये स्टार्टिंग होती है आपकी रिसर्च वर्क से और ख़त्म होती है आपके कंज्यूमर्स की सेल्स के बाद की सर्विसेज तक। मार्केटिंग अगर हम बात करें फोर पीस की बात करते हैं हम, प्रोडक्ट, प्राइस, प्रमोशन और प्लेस। अगर हम इन चारों कंपोनेंट्स को सही से डील ना कर सकें, मतलब हमें किस तरह का प्रोडक्ट बनाना है, उसका साइज़ क्या होना चाहिए, उसकी क्वालिटी क्या होनी चाहिए, अगर हम यही डिसाइड नहीं कर पाएंगे तो किस तरह हम लॉन्ग टाइम तक कंज्यूमर्स को अपने साथ जोड़ के रख पाएंगे। टाइम के साथ मार्केट में हमारे कॉम्पिटिटर्स भी अवेलेबल होते हैं, कॉम्पिटिटर्स आते हैं, तो हमें ये भी देखना होता है कि हमारा जो प्राइस है वो किस तरह उनसे नेगोशिएट करे, किस तरह हम अपने प्राइस को हमारा जो प्रोडक्ट का प्राइस है अदर कॉम्पिटिटर से अलग रखें, किस तरह प्रमोशन करें, किस प्लेस का यूज़ कर कर उसको अवेलेबल करवाएँ कस्टमर्स को। प्लेस के अंदर आप देख सकते हैं, आप रिटेलर्स को प्रोवाइड करा सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग्स के थ्रू प्रोवाइड करा सकते हैं, या आप कोई भी ग्रोसरी शॉप या आपके जो मल्टी कॉम्प्लेक्स होते हैं उनके थ्रू उस प्रोडक्ट को सेटिस्फाई या उनको कंज्यूमर्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो जैसा आपको पता ही है कि कंज्यूमर को कंसीडर किया जाता है as a king of market. तो यहाँ पर हम सारा काम जो भी मार्केटिंग की प्रोसेस होती है, मेन फोकस होता है कि अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करना, उसके प्राइस को कंट्रोल करना, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करना, उसकी अलग अलग वैरायटीज़ को डेवलप करना और बेटर से बेटर सर्विसेज प्रोवाइड करना अपने कंज्यूमर्स को एक रीजनेबल प्राइस पर। क्योंकि जब हम ये काम करेंगे तभी हमारे जो कंज्यूमर्स होते हैं हमारे साथ लॉन्ग टाइम तक जुड़े रहेंगे। नेक्स्ट आपका difference between marketing and selling. काफ़ी इंपॉर्टेंट है डिफरेंस, एग्जाम में कई बार आपके आ चुका है आज तक ये, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से करिएगा आप। तो अगर हम सेलिंग की बात करते हैं तो सेलिंग में क्या होता है, एम्फेसिस ऑन प्रोडक्ट, मतलब इनका जो मेन फोकस होता है सिर्फ प्रोडक्ट के ऊपर होता है, मतलब प्रोडक्ट इनको सेल्स करना है, उसके बाद उन्हें कोई मतलब नहीं होता। लेकिन जब हम मार्केटिंग की बात करते हैं तो मार्केटिंग में वो प्रोडक्ट को डिज़ाइन किस तरह करते हैं, मतलब वो देखते हैं कि कंज्यूमर्स की नीड क्या है, उसकी वांट्स क्या है, उसकी डिज़ायर्स क्या है, उन चीज़ों के ऊपर फोकस किया जाता है, उसके बाद ही हम प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं। लेकिन सेलिंग के अंदर वो डायरेक्ट प्रोडक्ट को तैयार कर लेते हैं, फिर वो नहीं देखते कि उन्हें किस तरह के प्रोडक्ट को तैयार करना है। मेन फोकस होता है उनका कि प्रोडक्ट तैयार करना है बस। दूसरा होता है company manufactures the product first and then decide to sell it. अब सेलिंग में क्या होता है, कंपनी कोई भी प्रोडक्ट डेवलप कर लेती है, बाद में उसके लिए स्ट्रैटेजी बनाती है कि किस तरह उस प्रोडक्ट को सेल्स करना है। लेकिन मार्केटिंग में पहले कंपनी डिसाइड करती है, डिटरमाइन करती है कि कंज्यूमर्स की नीड्स क्या है, वांट्स क्या है, डिज़ायर क्या है, उसके बाद जो कंप्लीट रिसर्च होती है उसका डाटा निकाल कर उसको एनालाइज कर कर फिर उस रिसर्च के हिसाब से ही प्रोडक्ट को डिज़ाइन करती है, जिससे कि वो कंज्यूमर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन दे सके। हमारी जो सेलिंग होती है वो होती है सेल्स वॉल्यूम ओरिएंटेड। हमारी सेलिंग का मेन पर्पज ये होता है कि अपनी सेल्स वॉल्यूम को इंक्रीज करना, लेकिन मार्केटिंग का मेन पर्पज होता है अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करना, क्योंकि जब हमारी जब प्रॉफिट होगी तो हमारी सेल्स तो अपने आप इंक्रीज हो ही जाएगी। अगर हम प्लानिंग की बात करें कि किस तरह की प्लानिंग करी जाती है सेलिंग और मार्केटिंग के अंदर, तो हमारी जो सेलिंग के अंदर प्लानिंग होती है वो होती है शॉर्ट टर्म के लिए, तो हो सकता है एक वीक के लिए, एक मंथ के लिए प्लानिंग की जाए। लेकिन जब हम बात करते हैं मार्केटिंग के लिए तो मार्केटिंग में जो प्लानिंग होती है वो लॉन्ग टर्म ओरिएंटेड होती है। अब सेलिंग के अंदर जो मेन स्ट्रेस होता है वो होता है हमारे सेलर के ऊपर, हमारे सेल्स पर्सन के ऊपर, इन सभी के ऊपर, या हमारे कह सकते हैं जो भी आप प्रमोशंस की टेक्निक्स को देखते हैं वहाँ पर हमारे जो भी सेल्स पर्सन होते हैं, मेन फोकस या मेन स्ट्रेस उनके ऊपर होता है कि वो किस तरह की टेक्निक्स का यूज़ कर कर कंज्यूमर्स की नीड्स को प्रोडक्ट के अंदर किस तरह कन्वर्ट करें। लेकिन मार्केटिंग के अंदर मेन स्ट्रेस होता है कि वांट्स ऑफ बायर्स, कि बायर्स की वांट्स क्या है, उनकी डिज़ायर्स क्या है। सेलिंग की बात करें तो views business as a good producing process.
तो सेलिंग देखता है बिजनेस को कि गुड प्रोड्यूसिंग प्रोसेस, मतलब इसमें इनका मानना होता है कि बिजनेस क्या है। सेलिंग के अंदर मानते हैं कि बिजनेस के अंदर सिर्फ हम एक प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन मार्केटिंग के अंदर देखा जाता है कि बिजनेस क्या है। बिजनेस का मतलब है कंज्यूमर्स को किस तरह सेटिस्फेक्शन करना, उसकी एक प्रोसेस है आपकी मार्केटिंग। अगर हम एम्फेसिस की बात करते हैं, emphasis is on the staying with existing technology and reducing cost. अब सेलिंग के अंदर हम देखते हैं कि हम हमारी जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी होती है हम उसी के साथ रहकर अपनी कॉस्ट को कम करते हैं। लेकिन मार्केटिंग के अंदर हम बात करते हैं किस तरह नए नए इनोवेशन लाए जा सकें, अपनी नई नई टेक्नोलॉजीज़ को हम किस तरह अडॉप्ट करें, क्योंकि जब हम नई टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट करेंगे तभी हम कंज्यूमर्स का जो सेटिस्फेक्शन लेवल है अपने प्रोडक्ट्स को मॉडिफाई कर पाएंगे, उसमें नए नए फीचर्स इंक्लूड कर पाएंगे। लेकिन सेलिंग ऐसा कुछ भी नहीं करता, वो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजीज़ को ही यूज़ करता है जिसके थ्रू कि अपनी कॉस्ट को कम करने की कोशिश करता है। नेक्स्ट आपका different departments work as in a highly separable water tight compartments. अगर हम बात करें सेलिंग के अंदर, तो सेलिंग के अंदर हमारे जितने भी अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं वो सभी एक दूसरे से अलग अलग काम करते हैं। मतलब आपके सेल्स के जितने भी डिपार्टमेंट है, आपके जैसे ऑटोमोबाइल है या आपकी मैन्युफैक्चरिंग है, आपके स्पेयर पार्ट्स, तो सारे एक दूसरे से अलग काम करते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मार्केटिंग की, तो मार्केटिंग के जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं वो सारे कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट होते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। अब बात करते हैं सेलिंग के अंदर, तो हमारी कॉस्ट डिटरमाइन करती है प्राइस। अब सेलिंग में आपकी कॉस्ट किस तरह डिटरमाइन करी जाएगी, प्राइस के थ्रू, कि हमारी क्या प्रोडक्शन आई है। लेकिन मार्केटिंग के अंदर हम बात करेंगे कि कंज्यूमर डिटरमाइंस प्राइस, कि कंज्यूमर किस प्राइस पर उस प्रोडक्ट को चाहता है, और जिस प्राइस पर हमारा कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को चाहेगा उसी प्राइस पर हम उस प्रोडक्ट को अवेलेबल करवाने की कोशिश करते हैं। तो सेलिंग में हमारी जो कॉस्टिंग आती है वही हमारी प्राइस बन जाती है। लेकिन मार्केटिंग में हमने देखते हैं कि कंज्यूमर्स की नीड क्या है, वो किस प्राइस पर लेना चाहता है उस प्रोडक्ट को, उसके हिसाब से हम वहाँ पर कॉस्ट को डिसाइड करते हैं। अब सेलिंग के अंदर देखते हैं, selling views consumers as the last very purpose of the selling, और मार्केटिंग में marketing views the customer as the link of the business. अगर हम सेलिंग की बात करते हैं तो सेलिंग में हम देखते हैं कि कंज्यूमर जो होता है वेरी लास्ट पर्पस होता है बिजनेस का, मतलब एक बिजनेस का आखिरी पर्पस क्या होता है, कस्टमर, मतलब कस्टमर को अपने प्रोडक्ट को सेल करना हमारा आखिरी पर्पस होता है। लेकिन जब हम मार्केटिंग के अंदर बात करते हैं, मार्केटिंग में देखते हैं कि कंज्यूमर जो होता है या जो हमारा कस्टमर होता है एक लिंक होता है बिजनेस का, क्योंकि यहाँ पर हम सेल्स ओरिएंटेड की बात नहीं करते, हम यहाँ पर प्रॉफिट ओरिएंटेड की बात करते हैं, अपने सक्सेस रेट की बात करते हैं। तो यहाँ पर हम कंज्यूमर्स को एक लिंक की तरह यूज़ करते हैं, उसकी लिंक की तरह देखते हैं। नेक्स्ट आता है आपका explain the growth of consumerism in Indian context, कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में हमारा जो कंज्यूमरिज्म है किस तरह ग्रो हुआ है।
तो इंडिया के अंदर हम कंज्यूमरिज्म की बात करें तो तीन फ्रेज हमारे पास pre independence period post independence period and liberalisation privatisation and globalisation तीन तरह के हमारे पास फ्रेज अवेलेबल हैं हमारे कंज्यूमरिज्म के डेवलपमेंट के। तो हमारा जो पहला फ्रेज है फ़र्स्ट फ्रेज है मतलब प्री इंडिपेंडेंस पीरियड मतलब ये वो टाइम था जब ब्रिटिश का हमारे ऊपर कंट्रोल था, हमारे ऊपर जो हम उनके अंडर थे। तो उस टाइम पे मैक्सिमम हमारी जो भी पॉपुलेशन थी वो एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड थी। जब हम एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड थे तो हमारी जो परचेजिंग पावर थी वो बहुत ही कम थी और थी भी तो गिनती के लोगों के पास ही वो परचेजिंग पावर थी। मैक्सिमम जितनी भी हमारी लार्ज एंटरप्राइजेस थी, लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस थी, लार्ज फैक्ट्रीज थी, वो सारी की सारी गवर्नमेंट के अंडर आती थी। और उस टाइम पे गवर्नमेंट किसके अंडर काम किया करती, हमारे ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर काम किया करती। तो नॉर्मली अगर हम शॉर्ट में बात करें तो ब्रिटिशर्स का उस टाइम पे मेजर स्टेक्स था ओनरशिप में हमारी कंट्रीज़ के लार्ज एंटरप्राइजेस के अंदर। चाहे कोई भी इंडस्ट्रीज हो, उसके अंदर जो कंट्रोल था वो सारा का सारा कंट्रोल ब्रिटिशर्स का था। अब इसके बाद आता आपका दूसरा फ्रेज, आपका पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड। अब पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड के अंदर देखा गया कि किस तरह हमें फ्रीडम मिल गई। उसके बाद हमने देखा कि हमारी कंट्री में कंपटीशन नहीं है, क्योंकि हमने देखा जब कंपटीशन नहीं है तो आपके प्रोडक्ट्स की जो क्वालिटी होगी वो इम्प्रूव नहीं हो पाएगी। पब्लिक सेक्टर आपके मैक्सिमम एरियाज को ऑपरेट कर रहे थे, क्योंकि जब पब्लिक सेक्टर किसी चीज़ को ऑपरेट करेगा तो कंपटीशन वहाँ अपने आप खत्म ही हो जाएगा, क्योंकि कंपटीशन वहीं आता है जब कोई प्राइवेट सेक्टर या दूसरी कंट्री के कुछ कंपनीज आपकी कंट्री में आए। लेकिन उस टाइम पे हमारी जो इकोनॉमी थी पूरी तरह से रेस्ट्रिक्टेड थी, सेफ थी, कोई भी आउटसाइडर कंट्री उसमें आ नहीं सकती थी। सारी इंडस्ट्री सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर के लिए थी, पब्लिक सेक्टर के लिए थी, किसी भी प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को वहाँ पर अवेलेबल नहीं थे उन सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट करना। तो ना कॉम्पिटिशन था, ना ही हमारे सेलर डोमिनेट कर रहे थे मार्केट को, ना ही हमारे पास बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स थे, और ना ही हमारे प्रोडक्ट्स की जो क्वालिटी थी वो इतनी अच्छी थी। हमारे मैन्युफैक्चरर्स तो थे हमारे पास, लेकिन उनका मेन पर्पज़ ये नहीं था कि प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के ऊपर काम करें, सेटिस्फैक्शन के ऊपर काम करें, क्योंकि उन्हें पता था वो गिनती के दो या चार ही मैन्युफैक्चरर्स उस टाइम पर थे, तो वही हमारे प्रोडक्ट्स को सेल्स कर रहे थे। सेकेंड फ्रेज आता है आपका आफ्टर इंडिपेंडेंस डे के बाद, मतलब जब आपकी इंडिपेंडेंस हमें मिल गई तो उसके बाद आपका दूसरा फ्रेज शुरू होता है। यहाँ पर ना तो कोई कंपटीशन था और हमारी जो पब्लिक सेक्टर थी वो सारी मार्केट को ऑपरेट कर रही थी। हमारी जो पर कैपिटा इनकम थी, हमारी जो ग्रोथ रेट थी वो भी बहुत धीरे थी। हमारे जितने भी लार्ज एंटरप्राइजेस थे वो सारे के सारे कौन डील कर रहा था, हमारी गवर्नमेंट डील कर रही थी। तो वहाँ पर क्या हुआ उसकी वजह से ना तो फिर कॉम्पिटिशन बढ़ा और no sellers dominated the market, manufacturers were not concern about product quality and consumers satisfaction. अब वहाँ पर जो भी हमारे सेलर्स थे वो डोमिनेट कर रहे थे और जो मार्केट मैन्युफैक्चरर्स थे वो कभी भी प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर, कंज्यूमर्स के सेटिस्फेक्शन के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे थे। उनका मतलब सिर्फ यही था कि प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चर करना और मार्केट में सेल्स करना।
हमारी मार्केट पूरी तरह से सिक्योर थी, प्रोटेक्ट थी फ्रॉम फॉरेन प्लेयर्स या कह सकते हैं जो आउटसाइडर्स थे हमारी इंडिया के, उनसे हमारी मार्केट पूरी सिक्योर थी, क्योंकि रेस्ट्रिक्शन था उस टाइम हमारी इकोनॉमी, कोई भी दूसरी कंट्री का पर्सन हमारी कंट्री में आकर इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। लेकिन जैसे जैसे हमारी पॉपुलेशन बढ़ती गई, देखा जाने लगा कि हमारा जो डिफरेंस था वो बढ़ता जा रहा था रिच और पुअर का। हमारी जो डिमांड थी, नीड थी, वो भी पूरी नहीं हो पा रही थी। तो इसके बाद हमारा थर्ड फेज आता है। थर्ड फेज हम बात करते हैं एलपीजी की, जो हमारी पॉलिसी अपनाई गई अब 1991 के अंदर। क्योंकि 1991 से पहले हमारे सेकंड फेज में क्या था, क्योंकि मैक्सिमम जितने भी डिपार्टमेंट्स थे, जितने भी हमारे कह सकते हैं एंटरप्राइजेस थे, वो सारे गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे, पब्लिक सेक्टर्स के कंट्रोल में थे। तो वो कभी भी कह सकते हैं उस टाइम पे मेन फोकस वो प्रोडक्ट क्वालिटी के ऊपर तो काम कर ही नहीं रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था सिर्फ वही हैं जो उस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करेंगे, कोई सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है कंज्यूमर्स के पास। लेकिन जब हमने देखा कि अब हमें अपनी इकोनॉमी को ओपन करने की ज़रूरत है, अब हमें दूसरी कंट्रीज़ को अपनी कंट्री में इन्वाइट करने की ज़रूरत है कि अब हमारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो इस लायक हो चुकी हैं कि वो इंटरनेशनल मार्केट्स का, इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स का कंपटीशन कर सकें। फिर 1991 के अंदर हमारी इकोनॉमी को पूरी तरह से ओपन कर दिया गया प्राइवेट सेक्टर्स के लिए या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए। अब इसके अंदर हम देखते हैं कि अब दूसरी कंट्री से जो भी एफ डी आई स्टार्टिंग हुई वो हमारी कंट्री में आनी शुरू हो गई। हमारी कंट्री के अंदर बहुत सारे फाइनेंशियल कोलैबोरेशंस देखे गए, मर्जर्स देखे गए, एक्विजिशंस देखे गए, जॉइंट वेंचर्स, हमारा टेक्निकल कोलैबोरेशंस, ये सब कुछ एकदम से कह सकते हैं 1991 के बाद देखा गया। इसके बाद अब हमारे पास हर प्रोडक्ट्स के बहुत ज़्यादा सब्सटीट्यूट अवेलेबल हो गए थे। अब यहाँ पर ये नहीं था कि कोई प्रोडक्ट सिर्फ पब्लिक सेक्टर्स के लिए था या फिर कह सकते हैं कोई प्रोडक्ट में सिर्फ गवर्नमेंट की मोनोपोली थी। अब यहाँ पर हमारे पास हर प्रोडक्ट के बहुत सारे सब्सटीट्यूट मार्केट में अवेलेबल हो गए थे। एम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा था। अब जब हमारे कॉम्पिटिटर्स आ चुके थे मार्केट में तो प्रोडक्ट्स की जो क्वालिटी थी, उनका जो सेटिस्फेक्शन लेवल था, कहीं ना कहीं अब हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन थी उसके ऊपर भी काम करने लग गए थे हमारे एंटरप्रेन्योर्स थे। अब उनका मेन फोकस था कि किस तरह प्रोडक्ट को डेवलप किया जा सके, बेटर बनाया जा सके कंपैरिजन टू अदर कॉम्पिटिटर्स। तो ये हमारा था कंज्यूमर किस तरह डेवलप हुआ है इंडिया के अंदर। नेक्स्ट आपका give an overview of the marketing management process, कि मार्केटिंग मैनेजमेंट प्रोसेस का हमें ओवरव्यू देना है। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट प्रोसेस में सबसे पहला जो स्टार्टिंग होती है वो होता है identifying and analyse marketing opportunities. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्केटिंग के अंदर हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के लिए कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं मार्केट के हिसाब से, और हमारी जो फर्म्स है, हमारी जो कंपनी है, उसकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, कौन-कौन से कॉम्पिटिटर्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अगर हम मार्केट में एंटर करते हैं तो हमारी फर्म्स की वहाँ पर करंट पोजीशन क्या है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हमें मिलेगी, कंज्यूमर्स की जो नीड है, जो उनकी डिज़ायर्स है, क्या उनको हम पूरा कर पाएंगे या नहीं। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को एनालाइज किया जाता है, आइडेंटिफाई किया जाता है एज अ अपॉर्चुनिटीज़। इसके बाद हम देखते हैं सेगमेंट ऑफ मार्केट या सेगमेंट द मार्केट।
अब इसके अंदर हम पूरी की पूरी मार्केट को हम सम, हम समझ के चलते हैं कि जो पूरी मार्केट एक होमोजीनियस सेगमेंट पे काम करती है, जिसके अंदर हम एनालाइज करते हैं, आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करते हैं कंज्यूमर्स ग्रुप को जो कि एक सिमिलर वे में रिस्पॉन्ड करते हैं। जैसे कि आप बात कर सकते हैं यूथ को अलग डिवाइड कर लीजिए, लेडीज़ को हम अलग डिवाइड कर सकते हैं, चिल्ड्रंस को अलग कर सकते हैं, या आपके जो स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स होते हैं उनको अलग सेगमेंट में डिवाइड कर सकते हैं। इनके हिसाब से हम देखते हैं कि किस सेगमेंट के लिए हम ज़्यादा कॉम्पिटेबल हैं या किस सेगमेंट के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट अर्न कर सकते हैं। अब सेगमेंट की बात करें, अगर आपका प्रोडक्शन है कॉपीज़ का या आप ऑटोमोबाइल की प्रोडक्शन करते हैं, तो ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन के अंदर आप देखोगे कि उस कंट्री के अंदर कौन सी जो ग्रुप है, जो यंग ग्रुप है, वो कितना ज़्यादा कह सकते हैं ऑटोमोबाइल्स का यूज़ करता है। जो जितना ज़्यादा, जिसका हम तीन तरह की कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, एक यूथ होएगा, एक यंग होएगा, एक आपका ओल्ड एज। कौन सा ग्रुप है जो सबसे ज़्यादा ऑटोमोबाइल्स का यूज़ करेगा, हम उसी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करेंगे। तो इस तरह आपको मार्केट सेगमेंट का यूज़ करना होता है। इसके बाद आता है आपका डेवलपिंग द मार्केटिंग मिक्स. अब जब आपने प्रोडक्ट को डेवलप कर लिया तो उसके बाद आपको देखना होता है कि मतलब आपकी रिसर्च कंप्लीट हो चुकी है कि आप किस तरह के सेगमेंट पर काम करोगे। फिर आपको देखना होता है कि आप किस तरह के प्रोडक्ट को डेवलप करोगे, उसकी प्राइस क्या होगा, उसकी क्वालिटी होगी, उसका साइज़ क्या होगा, किस प्लेस के थ्रू, किस प्लेटफॉर्म्स के थ्रू उसको हम अवेलेबल करवाएँगे कंज्यूमर्स को। प्रमोशंस के लिए किन टेक्निक्स का यूज़ करेंगे, हम कूपन्स का यूज़ करेंगे, वाउचर्स का यूज़ करेंगे, या कह सकते हैं आप डायरेक्ट सेलिंग का यूज़ करेंगे, मतलब किस तरह की प्रमोशन टेक्निक्स का यूज़ करेंगे, एडवर्टाइजमेंट करेंगे हम, या कह सकते हैं हमारे जो भी बैनर्स लगाए जाते हैं, मतलब किसी भी तरह का प्रमोशन करेंगे तो वो सब हम किसमें डेवलप करेंगे, मार्केटिंग मिक्स के अंदर। मार्केटिंग मिक्स के अंदर हम क्या देखते हैं, किस तरह का प्रोडक्ट होगा, उसका प्राइस क्या होगा, किस प्लेस के थ्रू, किस प्लेटफॉर्म के थ्रू अवेलेबल करवाया जाएगा और किस तरह से हम उसका प्रमोशन करेंगे। इसके बाद आता है आपका मैनेजिंग द मार्केटिंग टास्क. अब सब कुछ हमने डिसाइड कर लिया होता है तो इसके बाद हम देखते हैं इन सभी चीज़ों को किस तरह मैनेज करना है, मतलब हमने जो प्लानिंग करी है उस प्लानिंग को किस तरह इंप्लीमेंट करना है, किस तरह अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज को कंट्रोल करना है, हमारी जो मार्केटिंग प्लानिंग होगी, स्ट्रेटजीज होंगी, किस तरह के टैक्टिक्स को डेवलप करना है। अब हमने मार्केटिंग प्लानिंग तो कर ली, अब उनको किस तरह इंप्लीमेंट करना है, इंप्लीमेंट में अगर कोई कमियां रह जाती है तो उस कमी को किस तरह पूरा करना है, कितना टाइम देना है हमें अपनी किसी प्लानिंग को, और किस तरह हम अपनी मार्केटिंग ऑडिट को कंप्लीट करना है। तो ये कुछ पार्ट्स थे, स्टेप्स थे हमारे मार्केटिंग के। नेक्स्ट आपका what are the role of marketing, define the objectives of marketing. तो रोल क्या होता है मार्केटिंग का और ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, जिनके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर हम रोल की बात करें तो मार्केटिंग का रोल क्या होता है। मार्केटिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी इकोनॉमी के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए, वहाँ पर कह सकते हैं प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, वहाँ पर कह सकते हैं अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करती है एक तरह से एम्प्लॉयमेंट के लिए, बेटर टेक्निक्स प्रोवाइड करती है, कंज्यूमर्स के सेटिस्फैक्शन लेवल को बढ़ाती है, जो भी उनकी डिमांड होती है उसको इंक्रीज करने में हेल्प करती है। तो मतलब ये हमारे बहुत सारे रोल्स होते हैं मार्केटिंग के। तो मार्केटिंग अगर एम्स की बात करें तो इसका मतलब यही होता है किस तरह हम अपने कंज्यूमर्स के साथ अपने रिलेशनशिप को बिल्ड करें और उनको सेटिस्फाई करें, उनकी नीड्स को कंप्लीट करें through the process of meeting the organisation goals.
अब इसके अंदर हम मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो होने चाहिए स्मार्ट। अगर हम स्मार्ट की बात करते हैं, मतलब स्मार्ट का मतलब क्या है, तो ये कुछ एक शॉर्ट फॉर्म है, एक एब्रीवेशन की तरह यूज़ करते हैं हम स्मार्ट को कि हमारे जो ऑब्जेक्टिव होने चाहिए मार्केटिंग के इस तरह होने चाहिए। तो यहाँ पर आपका जो एस मतलब होता है उसका मतलब होता है स्पेसिफिक। मतलब आप ये देखिए कि आपका जो गोल है, आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो कुछ एक स्पेसिफिक होना चाहिए, ये नहीं कि आप कॉमन गोल्स की तरफ मूव कर रहे हैं। दूसरा होना चाहिए मेजरेबल, मतलब आपका गोल जो हो, आपका जो ऑब्जेक्टिव हो उसको आप मेजर कर सके किसी भी फॉर्म में। ये ना हो कि आप उसको मेजर ही ना कर पाओ, क्योंकि जब तक आप किसी चीज़ को मेजर नहीं कर पाओगे तब तक आपको ये पता ही नहीं लगेगा कि आप उस गोल को अचीव कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। तीसरा आपका होता है ए। ए का मतलब होता है अचीवेबल, मतलब गोल वही डिसाइड किया जाना चाहिए जो कि आपके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल हो, जिसको अचीव किया जा सके, जिसको अटेन किया जा सके। कोई ऐसा गोल डिसाइड ना कर दिया जा सके कि जिसको अचीव करना ही इम्पॉसिबल हो। नेक्स्ट आपका रियलिस्टिक। रियलिस्टिक की बात करें कि रियलिस्टिक हम देखते हैं कि हमारे जो भी ऑब्जेक्टिव्स हैं और जो हमारे पास रिसोर्सेज है, उन रिसोर्सेज का यूज़ कर कर हम उनको कर सकते हैं या नहीं। हमने गोल तो कोई और डिसाइड कर लिया, ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लिया, लेकिन हमारे पास उस लेवल के लिए रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है। तो हमें हमको रिसोर्सेज, लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर रहकर उस गोल को डिसाइड करना होता है, उस ऑब्जेक्टिव को डिसाइड करना होता है। और नेक्स्ट आपका टाइम, आपको टाइम जरूर डिसाइड करना होता है कि अगर आपने कोई गोल डिसाइड किया है तो किस टाइम के अंदर आप उस स्पेसिफिक गोल को अचीव करोगे। All the objectives of the business firms revolve around maximizing profits. A firm sets the marketing objectives related to. तो हमारा मार्केटिंग का मतलब यही होता है कि हम किस तरह अपने प्रॉफिट को अर्न करें, प्रॉफिट को बढ़ाएँ, कंज्यूमर के सेटिस्फेक्शन को बढ़ाएँ, क्योंकि सेटिस्फेक्शन जब बढ़ेगा तभी हमारा जो प्रॉफिट होगा वो इंक्रीज होगा। तो ये सारे कह सकते हैं किस चीज़ से रिलेटेड होते हैं, इनका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है इन ऑब्जेक्टिव्स को सेट करने का, हमारा नीड एंड वांट्स, कि नीड एंड वांट्स क्या है पोटेंशियल कस्टमर्स की, उसके हिसाब से हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को सेट करते हैं। इसके बाद देखते हैं कि satisfaction customers to provide a product और service as per the needs and wants of the customers to satisfying them. Customers की जो नीड है, जो डिमांड है, उनको वो प्रोडक्ट किस तरह प्रोवाइड किया जा सके, उनकी सर्विसेज को किस तरह प्रोवाइड किया जा सके। सेल्स की बात करते हैं, किस तरह हम अपनी सेल्स को, रिवेन्यू को जनरेट करें, इंक्रीज करें, जिसके थ्रू कि हम अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकें। मार्केट शेयर को किस तरह हमें कांस्टेंट रखना है, इंक्रीज करना है या उसको बढ़ाना है। कंज्यूमर्स के बीच में अवेयरनेस कैसी फैलाई जाए अपने ब्रांड्स के लिए, अपने ब्रांड की इमेज के लिए, ब्रांड के नेम्स के लिए। किस तरह हम कंज्यूमर्स को सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे बिफोर और आफ्टर सेलिंग प्रोडक्ट। किस तरह हम अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च करेंगे, किस तरह कंज्यूमर्स के बीच में अपने प्रोडक्ट्स को बेटर प्रोवाइड करेंगे, बेटर दिखाएँगे कंपैरिजन टू अदर कंपटीटर्स। किस तरह हमारी जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है उसको हम किस तरह कम करेंगे। तो ये सारे कुछ हमारे कह सकते हैं ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिसके लिए कि हमारा जो कोई ऑर्गेनाइजेशन है अपने गोल्स को, अपने ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करता है। ये कुछ ऐसे रीजंस हैं जिनकी वजह से ही कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑब्जेक्टिव्स को, इनको ध्यान में रखकर ही अपने ऑब्जेक्टिव्स को बनाता है।
तो ये आपके क्वेश्चन खत्म होते हैं। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई इशू है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर मुझसे पूछ सकते हैं और अब आप मुझसे मेरे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye friends.